ये है साउथ इंडिया का first night and light park. Yes guys, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब? आई होप एकदम ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ SKY PARK का रिव्यू जो कि yercaud में है। रिसेंटली हम yercaud गए थे, इसका जो वीडियोस है मैंने स्टार्ट कर दिया है पोस्ट करना। मेरे दो वीडियोस ऑलरेडी लाइव हो चुके हैं। मैंने बैंगलोर टू yercaud का आइटनरी भी शेयर किया है। Three nights and two days का आइटनरी है। जल्दी से मेरे वीडियोस को जाके चेक कर लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ SKY PARK. ये डे पार्क भी है, यहाँ पर night park भी है। डे पार्क का entry ticket है थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़, जो कि बहुत बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। बट येस, अंदर जाके आप बहुत एंजॉय करोगे बिकॉज़ वहाँ पर बहुत सारी एक्टिविटीज़ है। आपको you know walking glass bridge मिल जाएगा एंड uh, जो जिप लाइनिंग होती है ना स्विंग की, वो भी मिलेगा। ये दो यूनिक है। But apart from that other rope activities हैं, जिप लाइनिंग है एंड नॉर्मल जो भी बर्ड्स पार्क है वो सब है यहाँ पर। But thousand five hundred is bit expensive and specially हम दोनों के लिए वाली वी टू आद है तो I think it is not worth it. तो हम, हमने सोचा कि हम night park एक्सप्लोर करेंगे। night park जो है वो शुरू होता है आफ्टर सिक्स थर्टी, उसका entry ticket है five hundred rupees. Night park के बाजू का आप देखोगे फूड कोर्ट है, यहाँ पर जो है आपको टिकट लेनी पड़ती है, five hundred rupees entry ticket है इसकी। And kids below five years is free. तो जोहान को टिकट नहीं थी, उसको फ्री था। तो हम पहुँच गए थे अराउंड सिक्स ओ क्लॉक यहाँ पर, बट हमको वेट करना पड़ा बिकॉज पार्क का जो एंट्री टाइमिंग्स है night park का वो आफ्टर सिक्स थर्टी है। सिक्स फोर्टी के बाद ही ये लोग ने uh, हमें एंट्री uh, की। तो यस, अगर जब आप एंटर होगे तो ऐसे बहुत सारे क्यूट से आपको लाइटिंग्स मिलेंगे। जो वॉक पाथ है, वॉक पाथ है ना, लाइक वॉक वॉकिंग का जो पाथ है वहाँ पर ब्यूटीफुल से लाइट्स थे, आपको लेसर लाइट्स मिलेंगे। ये देखिए, ये जो जनरल पार्क का जो भी फ़ोटो स्पेस है वो आप एक्सप्लोर कर सकते हो। ऐसे बहुत सारे एलईडी लाइट्स, लेज़र लाइट्स सब कुछ थे यहाँ पर। एंड इसका फ्लोरिंग भी आप देखिए, फ्लोर फ्लोर में भी यानी कि जो पाथ है, रोड है, वहाँ पर भी आपको ऐसे ब्यूटीफुल से बटरफ्लाई के लेज़र लाइट्स मिल जाएंगे, देखने को मिल जाएंगे। बहुत ही ब्यूटीफुल थे, डिफरेंट था experience. But yes, five hundred rupees is a bit expensive. तो देखिए यहाँ पर हमने गोल्ड मैन के साथ भी फ़ोटोज़ लिया। ये देखिए ओल्ड प्लांट है, ये कैक्टस प्लांट है, इतना बड़ा प्लांट है। देन लेज़र शो स्टार्ट होने वाला था तो हम लेज़र शो देखने के लिए चले गए थे। इतना ज़्यादा बड़ा ह्यूज सा लेज़र शो नहीं था, बट सिंपल सा लेज़र शो था। SKY PARK yercaud को प्रमोट कर, करे जैसा एक लेज़र शो था।
अच्छा था it was decent enough but quite boring लगा मुझे बिकॉज़ इससे you know two hundred times better laser shows मैंने देखे हैं। तो यस ओके वाला लेज़र शो था। अगर बच्चे फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं तो एंजॉय करेंगे बट अडल्ट के लिए ये डेफिनेटली बोरिंग ही है। एंड uh, ये लेज़र शो के बाद उन्होंने हमें टर्न uh, करने के लिए बोला। They said you know just turn about I mean about turn कर लो। तो जब हमने अबाउट टर्न किया वहाँ पर uh, बहुत बड़े बड़े प्लांट्स ट्रीज़ थे। ट्रीज़ में लेज़र लाइट उन्होंने लगाई थी। तो लेज़र शो सब ट्रीज़ में चल रहा था। तो यही है वो व्यू। बहुत ब्यूटीफुल था, बहुत यूनिक था। ये वाला पार्ट मुझे अच्छा लगा था बिकॉज़ आपको वो जो लेज़र है ना, वो लेज़र लाइट जो है वो ट्रीज़ में पड़ते हैं। तो डिफरेंट था, यूनिक था, अच्छा खासा एक्सपीरियंस था। Laser show every ten minutes हो रहा था तो हमारा जो लेज़र शो था वो फ़र्स्ट शो था जो कि अराउंड सेवन ओ क्लॉक को स्टार्ट हुआ था। देन हम गए थे, हमने पार्क एक्सप्लोर किया। ये देखिए, ये यहाँ पर ना बहुत क्राविंग कार्विंग्स की हुई थी ट्री पर। एंड ट्रीज़ में सब लाइट्स लगे हुए थे, फ़ोटोज़ लेने के लिए बहुत ज़्यादा स्पॉट्स थे यहाँ पर। देन हम गए थे ऑन वॉकिंग ब्रिज। ये एक ब्रिज है यहाँ पर, इस ब्रिज ना इस ब्रिज में फुल लाइट्स दिए गए थे। ये जो मैं चल रही हूँ यहाँ पर सिर्फ कम लाइट्स हैं बट एक्चुअली ये बहुत ब्लिंक हो रहे थे एंड बहुत ही बड़ा वॉकिंग ब्रिज है ये। And above you know certain weight यहाँ पर अलाउड नहीं है। देन उसके बाद था ये laser neon I mean neon lights वाला एक टनल। ये भी बहुत ब्यूटीफुल था। यहाँ पर अच्छे खासे फ़ोटोज़ आप ले सकते हो, वीडियोस ले सकते हो। ये बहुत ही अच्छा टनल था। एंड यहाँ पर एक और एक टनल था। ये टनल जो है ये uh, सब लाइटिंग वाला टनल है। ये देखिए कितना बड़ा वॉकिंग ब्रिज है। uh, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था वॉकिंग ब्रिज का। उसके बाद यहाँ पर एक हॉरर हाउस था। बच्चे अगर जा रहे हैं हॉरर हाउस में तो उन्हें मेंटली आप प्रिपेयर कर दीजिए बिकॉज़ इतने सारे बच्चे रो रहे थे वहाँ पर। जोहा ने भी आईज़ ओपन ही नहीं किया, वो भी डर गए थे but real he really wanted to see them. तो मैंने उसके बाद उनको वीडियोस दिखाए थे एंड ही वॉज लाइक मुझे और एक बार जाना है बट और एक बार नहीं अलाउड था। तो येस um, अगर बच्चे जा रहे हैं तो मेंटली आप उन्हें प्रिपेयर कर लीजिए, स्टेबल कर लीजिए बिकॉज़ थोड़ा सा ये ना हॉरर हॉरर लाइक हॉरिफाइंग था ये, ठीक है। तो उसके बाद ये हॉरर हाउस के बाद और आपको और एक एक you know एक छोटा सा एक स्पेस मिलेगा जहाँ पर आपको एवॉल्विंग टनल मिलेगा। यहाँ पर सब लाइट्स है। ये वाला हमने एक्सपीरियंस किया था G R S fantasy park में। एंड देन जब आप बाहर आओगे तो आपको ये एक्वेरियम टनल भी मिलेगा, अंडर वाटर एक्वेरियम टनल। छोटा सा टनल है, not the big one like Mysore, but बहुत ही ब्यूटीफुल फिशेज़ हैं यहाँ पर, किड्स एंजॉय करेंगे। तो ये सारे चीज़ें यहाँ पर नाइट पार्क पर थी। तो based on you know lights and night park ही इन्होंने ये कॉन्सेप्ट बनाया है। बहुत ही ब्यूटीफुल था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे शेयर कर दीजिए। सी यू सून, अल्लाह हाफिज़।